मैं पूरे इंडिया में 19 नंबर पे हूँ GUILD WAR के, लेकिन अगर मैं कहूँ कि गाइस आप लोग भी अपने guild को ला सकते हो पूरे इंडिया में, मैं ये नहीं बोलूँगा कि आप लोग को टॉप वन पे लाना होगा, नहीं, आप लोग टॉप 15 के अंदर आ सकते हो, लेकिन कैसे? पहले सीजन में हम लोग को बस चार घंटे खेलने को मिलता था, लेकिन सीजन टू में हम लोग को बारह घंटे मिलते हैं। लेकिन मैं तुम लोग को एक सरप्राइज दूँ, भाई आप लोग को बारह घंटे खेलने की जरूरत ही नहीं है। आज मैं आप लोग को ये पाँच पॉइंट बताने वाला हूँ जो कि बहुत ज्यादा ईजी है, लेकिन किसी को पता नहीं है। फिफ्थ नंबर पे आता है प्लेयर्स इंप्रूवमेंट। देखो भाई ये इतनी इंपॉर्टेंट चीज है ना, इसके बिना कुछ हो ही नहीं सकता। देखो मैं अच्छे से समझ सकता हूं तुम्हारा दोस्त, तुम्हारे रिश्तेदार, बहुत सारे लोग guild में हो सकते हैं, लेकिन भाई उनको किक करने में बनता नहीं है, लेकिन तुमको ये जख्म लेना पड़ेगा, तुमको किक करना पड़ेगा अगर वो खेल नहीं पाते हैं तो, ठीक है। आपको ऐसे प्लेयर ढूंढने होंगे जो कि ढाई सौ से तीन सौ पॉइंट दे पाए, लेकिन ऐसे प्लेयर मिलेंगे कहां पे, मैं बताता हूं कैसे। उससे पहले ये देखो, ये है राउंड वन का सीन, जिसके अंदर गाइस आप लोग देखो कितने लोगों ने यहाँ पे 200 प्लस पॉइंट दिया है मेरे guild के अंदर। आप लोग देख सकते हो यहाँ पे टोटल 15 लोगों ने 200 प्लस पॉइंट दिया हुआ है। लेकिन अगर बात की जाए राउंड टू की, तो यहाँ पे भाई टोटल 25, मान के चलो 25 लोगों ने दे दिया है। यहाँ पे देखो लगभग 10 लोग का डिफरेंस आ गया भाई एक राउंड में। अभी ना जो थर्ड राउंड होगा इसके अंदर और भी डिफरेंस आएगा, ठीक है। और यही डिफरेंस आपको लाते जाना है, जैसे जैसे राउंड बढ़ेगा वैसे वैसे आपको भी इंप्रूवमेंट करते रहना है। अब देखो मेरी बात ध्यान से सुनना, देखो यहाँ पे कुछ ऐसे भी प्लेयर होते हैं जो कि कभी-कभी पॉइंट नहीं दे पाते हैं, ठीक है, लेकिन वो प्लेयर अगर वो शुरू से तुमको पॉइंट्स देते हुए आया है और एक वीक किसी वीक में नहीं दे पाया वो पॉइंट, इसका मतलब ये नहीं है कि आप उसको किक कर दोगे भाई, उसकी भी कुछ पर्सनल लाइफ हो सकती है, पर्सनल प्रॉब्लम हो सकती है, तो इसलिए उसको किक मत करो, उससे पूछ लो नेक्स्ट टाइम वो देगा या फिर नहीं देगा। अगर नेक्स्ट टाइम भी वही गलती करता है तब तुम उसको किक कर दो। अब बात कर लेते हैं कि आप लोग प्लेयर्स कैसे ऐड करोगे। भाई मैं तुम लोग को सच बताऊं, तुमको प्लेयर्स ऐड करने की जरूरत भी नहीं है। जैसे कि अगर मान लो तुम्हारे guild में तीस पैंतीस चालीस प्लेयर्स है, अगर नहीं मिल रहे प्लेयर कोई बात नहीं, ठीक है। आपके guild में भी लगभग छह सात ऐसे योद्धास होंगे जो कि बहुत बवाल खेलते हैं और बहुत ज्यादा खेलते हैं, तो उनको क्या करना है बेसिकली गाइस, उनको बोलना है कि वो अपनी सेकंड आईडी से आए, कोई नूब आईडी है फिर उसको guild में ले लो, ठीक है। और जो लोग तुम्हारे guild में मेंबर्स होंगे जो कि पॉइंट नहीं दे पाए ज्यादा और उनको तुम किक भी नहीं कर सकते, लगभग सौ डेढ़ सौ दे दी है लेकिन उसके बाद वो नहीं दे पाए, तो उसकी आईडी मांगनी है और उसकी आईडी से भी खेलने लगना है। मेरे कहने का तात्पर्य बस ये है कि लगभग एक इंसान दो या तीन आईडी से खेल ले, तीन नहीं तो दो आईडी से खेल ले, तब भी भाई छह सात लोग मिल करके ना अपनी guild में लगभग पंद्रह बीस आईडी से खेल लोगे और दो सौ प्लस पॉइंट दे दोगे। और अगर अच्छे प्लेयर्स मिलने लगे तो भाई उनको लो, ऐसा नहीं है कि मत लो, लेकिन अगर नहीं मिल रहे हैं तो टाइम वेस्ट भी मत करो, ठीक है। तुम लोग क्या करो, अपना ऑफिसर, एक्टिंग लीडर, लीडर सब लोग मिल करके ना अपना एक ग्रुप बनाओ, उसके बाद प्लानिंग करो धीरे धीरे करके सब लोग छह सात लोग मिल करके अपनी एक नूब आईडी बनाओ और उसको खुद ही के guild में लो, ठीक है। एंड उसके बाद उससे खेलना स्टार्ट करो। और मैं सच बता रहा हूँ ये बहुत ज्यादा ईजी है करना, लेकिन गाइस अगर तुम्हारा दिल हुआ, तुम मन से करोगे तभी ये पॉसिबल है, ठीक है, वरना फिर ये नहीं कर पाओगे आप। लेकिन मैं सच बता रहा हूँ ये बहुत ईजी है। अभी मैं आप लोगों को बताने वाला हूं कि टॉप टेन में जितनी भी गिल्ड्स हैं वो किस तरीके से खेलती है, उस तरीके से आप लोग कैसे खेल सकते हो, ठीक है। देखो सब कुछ खेलने के लिए सबसे पहले मैटर करता है आपका स्ट्रेटेजी एंड उसके बाद आपका स्किल्स।
यस गाइस स्किल बहुत ज़्यादा मैटर करता है। अभी मैं आप लोग को स्किल्स दिखाने वाला हूँ जो कि पर्सनली मैं खुद यूज़ करता हूँ, ठीक है? तो भरोसा करना। सबसे पहले गाइस मैं यहाँ पे यूज़ करता हूँ एक्टिव स्किल में तत्सुया को। देखो हाँ मुझे पता है इसकी मार दी गई है, लेकिन भाई फिर भी ये यूज़ करने के लायक है, क्योंकि इसके अंदर एक अच्छी चीज़ भी ऐड की गई है, जैसे कि आप जंप करोगे सीधे उड़ सकते हो उसके बाद, ठीक है, जो कि बहुत अच्छी बात है। एक मिनट गाइस ये फ्यूचर का साहिल बोल रहा है। गाइस मैं तुम लोग को बता दूँ, अभी के समय पे तत्सुया की एबिलिटी इसको भी हटा दिया गया मतलब और भी अच्छे तरीके से मार दी गई इसकी। नेक्स्ट है पैसिव स्किल जहाँ पे मैंने लगाया है मारो कैरेक्टर लेकिन गाइस इस चीज़ को मैं ऑप्शनल रखना चाहता हूँ, आप लोग इस जगह पे कुछ भी यूज़ कर सकते हो, ठीक है? बाकी जगह पे नहीं, सिर्फ़ इस जगह एक स्लॉट में आप लोग के ऊपर छोड़ रहा हूँ। इसकी जगह आप कुछ और भी यूज़ कर सकते हो, लेकिन मैं इसलिए करता हूँ क्योंकि भाई देखो मुझे ज़्यादा डैमेज चाहिए होता है, क्योंकि मैं एडब्ल्यूएम वगैरह चलाता रहता हूँ तो इसलिए मुझे ज़्यादा डैमेज के लिए मैं इसको यूज़ करता हूँ। आप लोग भी यूज़ कर सकते हो अगर आपका मन करे तो। नेक्स्ट पैसिव स्किल है एंटीनियो गाइस देखो इसको ना मैं पिछली अपडेट से यूज़ कर रहा हूँ। हाँ मुझे पता है इस बार इसको, इसकी भी मार ली गई है, लेकिन सच बताओ तो ये अभी भी यूजफुल है तो इसको भी आप लोग यूज़ ज़रूर करना, क्योंकि ये आपको ये एक्स्ट्रा सील्ड पॉइंट देता है। नेक्स्ट पैसिव स्किल है गाइस लोकेटा मैं इसको इसलिए नहीं बता रहा हूँ ताकि तुम लोग की एचपी बढ़े और सामने वाला तुमको मारते रह जाए, तुम मरो ही ना और वो मर जाए, ऐसा नहीं। लेकिन मैं तुम लोग को बताना चाहता हूँ इसलिए गाइस क्योंकि इसका ना एक अलग फ़ायदा है। जो तुम्हारे सामने बंदा आएगा ना, वो ऑलरेडी अगर इसको इस यूज़ कर रहा होगा, तुम्हारी तो 200 एचपी रहेगी, लेकिन सामने वाले का 280 तो भाई मतलब कुछ कहलाता है ना तो इसलिए गाइस तुम्हारा भी उतना होना चाहिए ताकि तुम उसके कॉम्पिटिटर बन पाओ, ठीक है? तो गाइस मुझे बताना कि तुमको ये सारी की सारी स्किल्स कैसी लगी। और अभी बात कर लेते हैं पेट के बारे में। तो पेट में गाइस आप लोग रॉकी रख सकते हो। ये आपकी जो स्किल रहती है एक्टिव स्किल को, उसको ना भाई जल्दी जल्दी चार्ज कर देता है, ठीक है? तो ये काफ़ी अच्छा है, मैं पर्सनली इसको यूज़ करता हूँ। एंड उसके बाद आता है गाइस यहाँ पे लोड आउट में तो लोड आउट में मैं यहाँ पे यूज़ करता हूँ लेग पॉकेट ये आपके लैंड होते ही भाई सबसे पहले आपका दो लेवल का ग्लूअल मेकर कर देता है, एक एक्स्ट्रा ग्लूअल भी आपके हाथ में होता है, ठीक है? तो भाई बहुत अच्छी चीज़ है। तो बताना गाइस आपको कैसा लगा मेरा स्किल कॉम्बिनेशन अगर आपको अच्छा लगा हो तो भाई प्लीज़ एक बार कॉमेंट सेक्शन पे गुड कॉम्बिनेशन लिख देना। एंड उसके बाद नए हो तो सब्सक्राइब कर देना, यहाँ तक देख रहे हो तो लाइक भी कर देना मेरे भाई, कंजूसी बिल्कुल नहीं करना, ठीक है? कर दो सब्सक्राइब। अब मैं तुम लोगों को बताने वाला हूँ सबसे बड़ी प्रॉब्लम की बात। देखो भाई अभी के समय पे ना हैकर्स बहुत आते हैं GUILD WAR के अंदर, और यही सेम चीज सीजन वन में भी हो रहा था, लेकिन सीजन वन में ना एक अच्छी चीज भी थी कि आप लोग मैच को बैक कर देते थे जैसे हैकर आता था, ठीक है? हैकर आया मैच बैक कर दिया भाई, सिंपल दूसरा मैच स्टार्ट कर दिया। लेकिन क्या सीजन टू के अंदर मतलब अभी भी हम लोग ये चीज कर सकते हैं? तो भाई नहीं, ऐसा नहीं हो सकता। अब आप लोग का GUILD WAR के अंदर भी आपका ऑनर स्कोर माइनस हो जाएगा अगर आप लोग मैच बैक करोगे तो। लेकिन भाई मुझे गरेना से एक सवाल पूछना है भाई, यहाँ पे भाई क्यों क्यों ऐसा क्यों कर रहे हो भाई? अगर हैकर आया तो हम लोग उससे मरने का वेट करेंगे क्या? अब देखो यहाँ पे हम लोग बैक तो नहीं कर सकते, लेकिन एक ट्रिक है जो कि मैं यूज करता हूं और मेरे सारे प्लेयर्स भी। देखो गाइस करना क्या होता है बेसिकली, जब भी कोई हैकर आए ना तुमको पता चल जाएगा हैकर आ गया, जब वो प्लेन पे होते हैं ना लॉबी में फोर्टी सेकंड के लिए, तभी वहाँ पे देख लेना आसपास कोई हैकर जैसा बंदा लगे तो मतलब कि वो हैकर आ चुका है, ठीक है। तो तुमको पीक पे नहीं जाना है, कहीं और उतरना है क्लॉक टावर वगैरह पे, ठीक है। आप लोग को लेनी है गाड़ी, उसके बाद भाई घूमना है पूरे मैप में, ठीक है। जितने रियल प्लेयर मिले तो भाई आसपास कोने कोने में सबको फिनिश कर दो, ठीक है। एंड लास्ट वक्त का वेट करो और जितने भी किल निकाल सकते हो आसपास से निकाल लो भाई घूम घूम करके, ठीक है। एंड लास्ट में हैकर से मरना ही है। गाइस देखो मैं तुम लोग को लास्ट चीज बताने वाला हूँ, लेकिन ये ना मैं सच में दिल से बता रहा हूँ और इसको ध्यान से सुन लेना। देखो ये ना गाइस आप लोग के बहुत काम आने वाली है। आप लोग के पास GUILD WAR में 12 घंटे होते हैं। अब देखो मैं ये नहीं कह रहा हूं कि आपको 12 घंटे खेलने हैं। सबसे पहले आपके guild में जितने भी बंदे हैं ना उनमें से छांट लो कि कौन दिन में सिर्फ खेलता है, कौन रात में सिर्फ खेलता है, ठीक है। तो दिन वालों को दिन में खेलने के लिए छोड़ दो, रात वालों को रात में। मैं एक अपनी बात बताता हूँ। देखो यहाँ पे भाई राउंड वन में ना मैं 34 नंबर पे था इंडिया पे, लेकिन राउंड टू पे भाई मैं 19 नंबर पे आ गया हूँ। लेकिन ये कैसे हुआ भाई, 12 घंटे खेल के नहीं हुआ। मेरे guild में दिन में कोई ऑनलाइन ही नहीं रहता है, मतलब बस ये 10 या 15 लोग ऑनलाइन होते हैं बस, सिंपल, ठीक है। वही लोग खेल रहे होते हैं जिसको दिन में खेलना होता है। बाकी most of the players guys शाम को ही ऑनलाइन आते हैं, 6-7 बजे के बाद या फिर 5 बजे, ठीक है। मतलब यही समय होता है सबका ऑनलाइन आने का मेरे guild में। भाई तब सोचो इतना जल्दी इतना लेट खेलने के बावजूद हम लोग 19 नंबर पे आ गए हैं। तो यही सारी ट्रिक है जो मैं आपको बताया हूँ, ठीक है। अब बात कर लेते हैं आपको खेलना कैसे है। देखिए गाइस क्या करना है ना, जैसे GUILD WAR स्टार्ट हो वैसे ना गाइस सबसे पहले जितने भी प्लेयर्स हैं आपकी guild में सबके अंदर एग्रेशन होना चाहिए खेलने का स्टार्टिंग में, ठीक है। और जब मिड का समय हो जाता है तो उस समय ना आपको ना बस फोकस के साथ खेलना है, एग्रेशन नहीं होना चाहिए, प्लेयर्स को मारने का जल्दीबाजी नहीं करना है, बस फोकस के साथ खेलना है, ठीक है। एंड लास्ट में गाइस आप लोग को खेलना है फॉर बुइया, ठीक है। लास्ट के जब एक आध घंटे बचे गाइस तब आप लोग को बुइया के लिए खेलना स्टार्ट करना है, ठीक है। बहुत अच्छी चीज होती है। और ये भी याद रखना गाइस कि आप लोग को अलग अलग आईडी से खेलना है, ठीक है, अपनी नूब अकाउंट से भी। तो भाई बस आज के लिए इतना ही। अगर आपको थोड़ा सा भी वीडियो पसंद आए तो लाइक करके सब्सक्राइब कर देना मेरे भाई लोग, कंजूसी नहीं करना। देखो मैं बहुत दिन से शेयर के लिए नहीं बोला हूँ तो शेयर कर दो भाई, कर दो आज शेयर, ठीक है। स्क्रीन पे जो आपको वीडियो दिख रही है वो मेरे नए चैनल का ट्रेलर है, जाके देख लो।